नमस्कार दोस्तों, मैं हूं वीरेन अहमदाबाद गुजरात से और आप सभी का हमारे चैनल हेल्थ एंड kidney में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैंने बहुत बार देखा है कि किसी का creatinine थोड़ा सा भी बढ़ता है, जैसे कि नॉर्मल creatinine होता है 1 या 1 से नीचे, ठीक है, लेकिन किसी का creatinine थोड़ा सा बढ़ता है 2, 3 या 4 तक पहुंचता है तो इंसान बहुत ज्यादा टेंशन लेने लगता है, उसको बहुत ही चिंता होने लगती है और ज्यादा रिपोर्ट्स करवाए बिना और डॉक्टर की ज्यादा सलाह लिए बिना वो मान लेता है कि मेरी kidney fail हो गई। तो दोस्तों, हमेशा ऐसा नहीं होता कि creatinine ऊपर जाने से kidney fail है ये कंपलसरी माना जा सके, ऐसा नहीं होता। बहुत सारे किस्सों में ऐसा होता है कि kidney fail नहीं हुई लेकिन फिर भी creatinine ऊपर जाता है, थोड़ा सा बढ़ता है। तो ऐसे किस्सों में पेशेंट को ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब तक आपको डॉक्टर नहीं बोलते कि आपकी किडनियां बिल्कुल फेल हो चुकी है, तब तक इतना ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। हाँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, बिल्कुल केयर नहीं करनी है, उसकी कोई दवाइयां नहीं करनी है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा। लेकिन मैं ऐसा बोल रहा हूं कि creatinine ऊपर जाने से तुरंत टेंशन लेने लग जाना ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। आज के जमाने में अगर किडनियां फेल भी हो चुकी है फिर भी उसके सॉल्यूशन के रास्ते हैं, जैसे कि डायलिसिस करवाना भी सुरक्षित है और उसके बाद ट्रांसप्लांट करवाना भी आज के जमाने में बहुत ही ईजी है, बहुत ही सुरक्षित है, एकदम आसानी से हो जाता है। तो कोई भी तरीके से creatinine ऊपर जाने से आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और creatinine ऊपर जाने की जो वजह है उसमें बहुत सारी वजह हो सकती है, उसके बारे में आपको पहले समझना चाहिए, जिसमें दो तरह के डिसीज माने जाते हैं। पहला होता है एक्यूट किडनी डिसीज AKD और दूसरा होता है क्रोनिक किडनी डिसीज CKD। अगर आपको CKD हो चुका है यानी कि क्रोनिक किडनी डिसीज हो चुका है तो उसका मतलब यह है कि आपकी किडनियां बिल्कुल फेल हो चुकी है। लेकिन उसके अलावा भी एक किडनी डिसीज होता है जो मैंने बताया एक्यूट किडनी डिसीज, वो क्या होता है वो मैं थोड़ा सा इस वीडियो में आपको समझाना चाहता हूं। दोस्तों, बहुत बार ऐसा होता है कि किसी को जुकाम हो गया, कोई बुखार आ गया तो भी creatinine ऊपर जाता है। अगर उसने सडनली प्रोटीन इंटेक बढ़ा दिया, जैसे कि जिमिंग करने वाले लोग होते हैं, जिम जाने वाले लोग, वो प्रोटीन के पाउडर देने लगते हैं, तो पहले उनके बॉडी को प्रोटीन की इतनी आदत नहीं थी, अब अचानक से प्रोटीन का ओवरडोज होने लगा, तो सीधी सी बात है प्रोटीन बढ़ेगा तो creatinine थोड़ा सा तो बढ़ने वाला है। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि किडनियां फेल हो चुकी। अगर ऐसा हुआ है कि भाई इंसान ने थोड़े टाइम बहुत बिजी रहा और उसने ज्यादा पानी नहीं पिया, बहुत कम पानी पिया है, तो भी creatinine बढ़ सकता है। क्यों? क्योंकि यूरिन कम हुआ होगा। सीधी सी बात है, यूरिन कम हुआ है तो creatinine यूरिन से बाहर नहीं निकला है, वो बॉडी में ही है, तो भी creatinine बढ़ सकता है। अगर इंसान ने ज्यादा एक्सरसाइज करना अचानक से स्टार्ट कर दिया है तो भी उसका creatinine बढ़ सकता है। बहुत सारे कारण हैं, तो तुरंत ही आपको ये नहीं मानना चाहिए कि आपकी किडनियां फेल हो चुकी है, ठीक है। तो ये सारी वजह होती है जिसकी वजह से creatinine ऊपर जाता है और उसको बोलते हैं एक्यूट किडनी डिसीज, जो थोड़े टाइम के बाद अपने आप ठीक हो जाता है, नॉर्मल सी दवाइयां से और थोड़ा सा अपना ध्यान रखने से creatinine फिर से ठीक हो जाता है।
अगर दवाइयां करने के बावजूद भी और ज्यादा दिन वेट करने के बावजूद भी अगर creatinine नीचे नहीं जाता तो डॉक्टर्स आपके कुछ रिपोर्ट्स करवा सकते हैं, ज्यादा रिपोर्ट्स करवा सकते हैं, जिसमें सोनोग्राफी भी हो सकता है, अल्ट्रासाउंड, जिसमें kidney की साइज देखी जाती है, kidney की साइज कितनी है। अगर kidney सिकुड़ने लगी है, छोटी होने लगी है और creatinine कम नहीं हो रहा, यूरिया भी बढ़ रहा है, यूरिक एसिड भी बढ़ रहा है, हीमोग्लोबिन नहीं बन रहा, ये सारी चीजें अगर रिपोर्ट से पाई जाती है तब डॉक्टर ये डिक्लेयर करते हैं, ये आपको बताते हैं कि आपकी किडनियां फेल हो चुकी है। अगर एक्यूट किडनी डिसीज है तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? अगर डॉक्टर ने डिक्लेयर नहीं किया है कि आपकी किडनियां बिल्कुल फेल है कि नहीं, तो आपको क्या करना चाहिए? देखो, मैं एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं कि अगर आपके घर में कोई नौकर है, कोई काम करने वाला आपने रखा है, वो एकदम हट्टा कट्टा है, एकदम हेल्दी है, तो आप उससे ज्यादा काम करवा सकते हो, ये समझ सकते हैं। लेकिन समझ लो कि उसको जुकाम हो गया, वो कमजोर हो गया, उसके पैरों में दर्द है, ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है, तो क्या आप उससे ज्यादा काम करवाओगे? सीधी सी बात है, नहीं करवाओगे। आप उस पर थोड़ी सी दया करोगे कि भाई थोड़ी तबीयत उसकी अच्छी नहीं है तो उससे कम काम करवाते हैं। ऐसा ही दोस्तों किडनियों के साथ भी होता है। अगर किडनियों ने थोड़ा सा काम करना बंद कर दिया है, उसको कोई प्रॉब्लम है, कोई डिसीज है, तो उससे ज्यादा काम नहीं करवाना है ताकि वो फिर से अच्छे से काम करने लगे। ये सिर्फ मैं एक्यूट किडनी डिसीज की बात कर रहा हूं। क्रोनिक किडनी डिसीज अगर डॉक्टर ने डिक्लेयर कर दिया है, यानी कि किडनियां फेल है, तो ये चीजें शायद काम में नहीं लगेगी। मैं बात कर रहा हूं एक्यूट किडनी डिसीज की, यानी कि थोड़े टाइम के लिए जो creatinine ऊपर जाता है उसके बारे में मैं बात कर रहा हूं। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, किडनियों से ज्यादा काम नहीं करवाना। जैसे कि मैंने नौकर का बताया कि नौकर बीमार है तो ज्यादा काम नहीं करवाना चाहिए, वैसे ही किडनियां बीमार है, थोड़ी सी उसको कोई प्रॉब्लम है, तो उससे हम ज्यादा काम नहीं करवाएंगे। वो किस तरह से किडनियों को ज्यादा काम करना पड़ता है, अगर आप ज्यादा, बहुत ही ज्यादा और इजीली डाइजेस्ट ना हो सके ऐसा प्रोटीन लेते हो तब, और दूसरा आप उसको ज्यादा पोटेशियम देते हो, और तीसरा आप ज्यादा नमक, ज्यादा सोडियम अपनी बॉडी में डालते हो। ये तीनों चीजों में किडनियों को ज्यादा काम करना पड़ता है, तो ये तीनों चीजों को आपको थोड़ा सा कंट्रोल करना है। पहला मैंने बताया प्रोटीन। देखिए दोस्तों, बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये मिसअंडरस्टैंडिंग है कि प्रोटीन बंद कर देंगे तो creatinine बढ़ना बंद हो जाएगा। बात तो सही है, प्रोटीन अंदर जाएगा तो उसका creatinine बनेगा। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, प्रोटीन लेना बिल्कुल भी बंद कर देते हैं, दूध नहीं पीते, दालें सारी बंद कर देते हैं, सब कुछ मतलब खाना आधा से ज्यादा छोड़ देते हैं। ये बहुत ही बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग है, बहुत ही बड़ी गलती है। प्रोटीन जाएगा तो creatinine बढ़ेगा, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको प्रोटीन लेना बिल्कुल ही बंद कर देना है, क्योंकि बॉडी जो है, आपका शरीर जो है वो टिका हुआ है प्रोटीन के जरिए ही। आपकी जो भी ताकत है, जो भी एनर्जी है, वो प्रोटीन से ही आती है। प्रोटीन नहीं लोगे तो आप ज्यादा बीमार पड़ सकते हो, इंफेक्शन बढ़ सकता है और कमजोरी आ सकती है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती है। तो प्रोटीन लेना है, लेकिन जो इजीली डाइजेस्ट ना हो सके वैसा प्रोटीन नहीं लेना है। यानी कि अगर आप नॉनवेज खाते हो तो बिल्कुल बंद कर देना है।
और जो भी आप खाते हो उसका ओवरडोज नहीं होना चाहिए। प्रोटीन लीजिए, पनीर लीजिए, दालें खाइए, आप दूध पी सकते हो, वैसा सब कुछ नॉर्मली जो वेजिटेरियन लोग खाते हैं वैसे सब कुछ आप खा सकते हो, नॉर्मल क्वांटिटी में खाने का रखिए। प्रोटीन को बिल्कुल बंद नहीं करना है और एकदम ओवरडोज भी नहीं होना है। अगर नॉनवेज खाते हो तो नॉनवेज बिल्कुल ही बंद कर देना है, क्योंकि नॉनवेज में बहुत ही हाई क्वांटिटी वाला जो हाई डोज वाला प्रोटीन होता है वो आता है, वो इजीली डाइजेस्ट नहीं होता और उससे किडनियों को ज्यादा काम करना पड़ता है। दूसरा मैंने बताया पोटेशियम। पोटेशियम अगर बॉडी में ज्यादा जाता है तो भी किडनियों को ज्यादा काम करना पड़ता है, इसलिए आपको लो पोटेशियम फूड लेना चाहिए। मैंने पहले ही बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं कि लो पोटेशियम फूड कौन कौन से हैं। अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो लो पोटेशियम में आपको पोटेटोज यानी कि आलू कम कर देने हैं, शकरकंद कम कर देना है, आपको बनाना केला नहीं खाना है, आपको नारियल पानी नहीं पीना है, आपको भुजिया नहीं खानी है, आप धनिया ले सकते हो, उसके अलावा सारी भुजिया आपको बंद कर देनी है। आप चने बंद कर दीजिए, चने जो छोले वाले चने होते हैं वो, और ब्लैक चने जो देसी चने माने जाते हैं वो, इतना बंद कर देना है। गुड़ नहीं खाना है, खजूर नहीं खाना है, इतना बिल्कुल बंद कर देना है, इसमें ज्यादा पोटेशियम होता है। इसके अलावा भी आप गूगल में सर्च करके देख सकते हो कि लो पोटेशियम फूड कौन कौन से हैं। तो पोटेशियम थोड़ा सा कम कर दोगे तो किडनियों को ज्यादा काम नहीं करना पड़ेगा, किडनियों को थोड़ा रिलैक्स्ड फील होगा और पॉसिबिलिटी है, चांसेस है कि वो फिर से थोड़ा सा ठीक हो जाए। तीसरी बात मैंने बताई सोडियम, नमक। सोडियम जितना बॉडी में जाएगा किडनियों को इतना ज्यादा काम करना पड़ेगा, किडनियों पे बहुत ही ज्यादा लोड पड़ता है, इसलिए आपको नमक बिल्कुल कम कर देना है अगर आप किडनियों को ठीक रखना चाहते हो। अगर नॉर्मल सी इंजरी है kidney को, कोई सूजन आई है, कोई इंफेक्शन लगा है या कोई भी रीजन से थोड़ा सा creatinine ऊपर गया है, तो आप नमक कम कर दोगे तो जल्दी से kidney आपकी रिकवर होने लगेगी, आप जल्दी से इससे बाहर आ जाओगे। तो ये तीन चीजों का ध्यान रखना है। उसके अलावा चौथी चीज है पानी कितना पीना है। देखिए दोस्तों, पानी कितना पीना है वो डिपेंड करता है आपके रिपोर्ट्स पे, इसलिए इसके बारे में मैं आपको सजेशन नहीं देना चाहूंगा, लेकिन इतना बोलना चाहूंगा कि आप अपने डॉक्टर से इसकी राय लें, इसके सजेशन लें कि पानी कितना पीना चाहिए। पानी कितना पीना है वो बहुत बड़ी मैटर है kidney डिसीज के लिए। तो आप ये अपने डॉक्टर से पूछिए, रिपोर्ट्स दिखाइए, सारे रिपोर्ट्स करवाइए, डॉक्टर्स की सारी सलाह मानिए और डाइटिंग पे बिल्कुल ध्यान रखिए। एक्सरसाइज, नॉर्मल एक्सरसाइज करिए, बहुत ज्यादा भी नहीं, एकदम बैठे भी नहीं रहना है, इस तरह की एक्सरसाइज आपकी होनी चाहिए। आप थोड़े से एक्टिव रहना चाहिए। डाइटिंग में जैसे मैंने बताया नॉर्मल सा प्रोटीन आप ले सकते हो, बहुत हाई डोज वाला नहीं लेना चाहिए, नॉनवेज बिल्कुल बंद कर दीजिए। ये कुछ छोटी छोटी बातें हैं जिसका आपको ध्यान रखना है। और दूसरी दो बड़ी बातें जिसका आपको ध्यान रखना है वो होता है ब्लड प्रेशर और डायबिटीज।
ब्लड प्रेशर पे बिल्कुल कंट्रोल रखना है। आपको अगर creatinine ऊपर गया है तो तुरंत ब्लड प्रेशर चेक करना स्टार्ट कर देना चाहिए। आपके घर में ब्लड प्रेशर चेक करने का मशीन होना चाहिए और आप दिन में कम से कम 3 या 4 बार अपना ब्लड प्रेशर चेक कीजिए। अगर बढ़ रहा है तो उसकी दवाई लीजिए, अगर कम हो रहा है तो उसकी दवाई लीजिए। ये तुरंत स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि ब्लड प्रेशर ठीक नहीं होगा तो भी किडनियों को प्रॉब्लम हो सकती है और आपकी kidney हमेशा के लिए फेल हो सकती है। और दूसरी जो चीज मैंने बताई, डायबिटीज यानी कि शुगर कंट्रोल, आपको शक्कर वाला खाना बहुत ही कम कर देना है और एकदम नॉर्मल आपका शुगर लेवल रहना चाहिए। ये आप बार बार रिपोर्ट्स करवाओगे उससे पता चल जाएगा। इसलिए जो ये सारी चीजें हैं, छोटी छोटी चीजें, अगर इसका आप ध्यान रखोगे तो एक्यूट किडनी डिसीज आपका होगा, यानी कि टेम्पररी लेवल पे creatinine बढ़ा होगा तो ये ठीक हो सकता है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि थोड़ा सा creatinine बढ़ा है, उसमें चिंता करने की जरूरत नहीं, आपका ध्यान रखने की जरूरत है और डॉक्टर्स के सही सजेशन की जरूरत है। तो बिल्कुल रिलैक्स्ड भी नहीं होना है कि हमें कुछ नहीं हुआ है और ज्यादा टेंशन भी नहीं लेना है कि kidney फेल हो गई, हमारी तो जिंदगी बर्बाद हो गई, ऐसा भी नहीं सोचना। तो दोस्तों, और भी आपको कुछ पूछना है एक्यूट किडनी डिसीज या क्रोनिक किडनी डिसीज के बारे में, ट्रांसप्लांट के बारे में, डायलिसिस के बारे में, आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो हमें पूछ सकते हो। कमेंट बॉक्स में आपका सवाल पेश कर सकते हो, हम उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करते हैं। और आपको लगता है कि ये वीडियो लोगों को यूजफुल हो सकता है तो लोगों तक ये शेयर कीजिए, हो सकता है किसी को बहुत अच्छी हेल्प मिल सकती है इस वीडियो से। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.